हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? neckband यूज़ करना मैं हमेशा बहुत ज़्यादा प्रीफर करता हूँ, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है क्योंकि इसको अलग से आपको कहीं पर रखने का ज़रूरत नहीं होता जब आप उसको यूज़ नहीं कर रहे होते। एंड साथ ही अगर आप कॉलिंग करना चाहते हैं तो भाई बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। तो अगर आप भी इसी तरह का सोच रखते हैं एक neckband परचेस करना चाहते हैं तो ये एक neckband है जो कि रिसेंटली लॉन्च है lava की तरफ से, lava probuds n11। आज के इस वीडियो में आप लोगों के साथ इसका एक्सपीरियंस शेयर करेंगे कि कैसा है इसका क्वालिटी। लास्ट दो दिन से मैं इसको यूज़ कर रहा था तो सारा कुछ मैंने टेस्ट कर लिया, आउटडोर में जाके Call Quality हो या फिर Gaming हो, सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। एंड इसका प्राइस है fourteen ninety nine rupees and one by one इन सभी टॉपिक्स को कवर करेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले क्विक Unboxing देख लेते हैं। तो कुछ इस तरह के बॉक्स के अंदर आता है ये probuds n11 and यहाँ पर नीचे डैश स्विच मेंशन किया गया। तो क्या है ये डैश स्विच, मैं आपको आगे वीडियो में क्लियर कर दूंगा। एंड पीछे के साइड में आपको सारा स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। तो चलिए फिर neckband को बॉक्स से निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर ऊपर में neckband रखा हुआ है, चलिए इसको निकाल लेते हैं। बॉक्स कंटेंट के बारे में अगर बात करूँ तो यहाँ पर आपको एक यूजर मैनुअल मिल जाता है, अगर आप इसको पढ़ना चाहते हैं तो पढ़ सकते हैं। इसके अलावा आपको वारंटी कार्ड मिल जाता है जहाँ पर आपको 12 प्लस 2 मंथ यानी कि 14 मंथ का वारंटी मिल जाएगा। साथ में आपको यूएसबी टाइप सी का एक छोटा सा डेटा केबल मिल जाता है एंड दो पेयर एक्स्ट्रा आपको एयर टिप्स भी देखने को मिल जाता है। तो चलिए इन सारी चीज़ों को हटाते हैं साइड में एंड बात करते हैं हमारे मेन neckband के बारे में। सो फाइनली ये है हमारे पास lava probuds n11 and जैसे मैंने इसको बॉक्स से निकाला तो मुझे एक पुराना neckband का याद आ गया, वो है बोट की तरफ से बोट 255 नियो। अगर आप साइड बाय साइड दोनों के डिजाइन को देखेंगे, neckband के मॉड्यूल से लेके पीछे का हिस्सा या फिर ईयर प्लग का जगह ऑलमोस्ट आपको सिमिलर सा देखने को मिल जाता है। बट जो भी हो फिलहाल अभी बात कर लेते हैं इसके क्वालिटी के बारे में। अगर सबसे पहले बात करूँ इसके Design & Build क्वालिटी के बारे में तो साइड के जो मॉड्यूल है वो आपको यहाँ पर प्लास्टिक का मिल जाता है एंड जो डिजाइन है वो मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा है। एंड स्पेशली जो मॉड्यूल से पीछे का जो हिस्सा है उसका जो जॉइंट है यहाँ पर आप देख सकते हैं, जॉइंट में आपको सपोर्ट भी मिल जाता है। जो डिजाइन रखा गया एक स्मूथ सा लंबा करके यहाँ पर गया जो कि दिखने में मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगता है। राइट साइड के मॉड्यूल में आपको पावर ऑन या फिर ऑफ करने का बटन मिल जाता है, साथ ही आपको वॉल्यूम प्लस माइनस का बटन भी मिल जाता है। एंड उसी के ठीक ऊपर आपको एक एलईडी इंडिकेटर मिल जाता है, नीचे के साइड में यूएसबी टाइप सी का चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है एंड अंदर के साइड में यहाँ पर माइक भी देखने को मिलता है। जबकि लेफ्ट साइड के मॉड्यूल में आपको कोई भी बटन या फिर पोर्ट्स नहीं मिलता, सिर्फ यहाँ पर कंपनी का ब्रांडिंग मिल जाता है। neckband के जो पीछे का हिस्सा है वो आपको काफी सॉफ्ट मिल जाता है और आपके नेक के हिसाब से ये पहले से ही बैंड होकर आया है, तो आप जब भी यूज करेंगे तो आपको काफी कंफर्टेबल ये फील करवाएगा। इसके बाद अगर आप वायर को देखेंगे तो वायर का क्वालिटी मुझे काफी अच्छा लगा, काफी ठीक यहाँ पर वायर यूज किया गया एंड हल्का सा आपको एक टेक्सचर भी देखने को मिलता है, तो डेफिनेटली इसका क्वालिटी काफी अच्छा। एंड जो वायर है वो आपको अलग कलर में यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके बाद अगर आप एयर प्लग को देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक मैग्नेटिक एयर प्लग देखने को मिलता है। पीछे का जो हिस्सा है वो आपको मेटालिक मिल जाता है, सामने का जो हिस्सा है वो आपको प्लास्टिक का मिलता है। एंड यहाँ पर एयर हुक्स का भी यूज किया गया है, तो अगर आप एयर हुक्स को लगा के यूज करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप यूज कर सकते हैं। अगर आप जिम या फिर रनिंग वगैरह करते हैं तो आपको काफी अच्छा ग्रिप मिलता है, आपके कान से नॉर्मली नहीं निकलता है।
बट मुझे पर्सनली ईयर हुक्स यूज़ करना उतना पसंद नहीं आता है, तो इसलिए मैं ईयर हुक्स के बगैर ही उसको यूज़ कर रहा था एंड मुझे ये काफ़ी कंफर्टेबल लग रहा था। अगर आप लंबे समय तक यूज़ करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड जो यहाँ पर एयर टिप्स यूज़ किया गया वो भी आपको काफ़ी सॉफ्ट मिल जाता है, कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। एंड बॉक्स के अंदर जो डैश स्विच मेंशन किया गया है ये इस एयर प्लग का फंक्शन है। यहाँ पर आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ का फंक्शन नहीं दिया गया। अगर आप ऑन करना चाहते हैं neckband को या फिर ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पर मिडिल में जो बटन है इसको यूज करना पड़ेगा। इस ईयरफोन में आपको मैग्नेटिक प्ले पॉज का ऑप्शन मिल जाता है। सपोज आप कोई भी म्यूजिक सुन रहे हैं उस वक्त दोनों ईयर प्लग को अगर आप एक साथ में कर देते तो म्यूजिक पॉज हो जाएगा एंड जैसे आप फिर से दोनों ईयर प्लग को अलग कर देंगे तो म्यूजिक फिर से प्ले हो जाएगा। एंड यही सेम चीज अप्लाई होता है यूट्यूब में। अगर आप वीडियोस भी देखते हैं उसके अंदर भी मैंने ट्राई किया एंड वहां पर भी इसी तरह से ये काम करता है। सो वीडियो एंड ऑडियो में ये चीज़ बहुत अच्छे से काम करता है। एंड ये जो फीचर्स है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है जब हम इस तरह से ईयरफोन को यूज़ कर रहे होते हैं और हम किससे बात करना चाहते हैं, सामने कोई इंसान है हमारा, तो जैसे हम दोनों ईयर प्लग को अलग करके एक साथ में रख देंगे तो म्यूजिक पॉज हो जाएगा। एंड अब बात कर लिए उसके बाद आप फिर से जैसे आप दोनों को अलग करके फिर से सुनेंगे तो म्यूजिक यहाँ पर प्ले हो जाएगा। तो ये जो फीचर्स है वो मुझे डेफिनेटली काफी ज्यादा हैंडी लगा। एंड साथ ही इस ईयरफोन में आपको I P x six का सपोर्ट भी मिल जाता है, तो स्वेट प्रूफ तो ये बन जाता है, साथ में हल्का फुल्का वाटर भी अगर लग जाता है तो उसको भी इजीली रेजिस्टेंस कर सकता है। इसके अलावा ये सिर्फ 38 ग्राम का आता है, तो काफी लाइट वेट है जब भी आप इसको यूज करेंगे। एंड अगर आप साइड के बटन के टैक्टाइल फीडबैक को देखेंगे तो वो भी मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा। एंड साथ ही ईयर प्लग का जो मैग्नेट है वो भी आपको यहाँ पर काफी स्ट्रॉन्ग मिल जाता है। सो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से जो बिल्ड क्वालिटी वो मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा है।
अभी जो आवाज़ आप सुन रहे हैं ये रिकॉर्ड हो रहा है डायरेक्टली कैमरे के इस माइक में, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि एक्चुअली नॉइज़ कितना है। चलिए अभी स्विच करके देख लेते हैं।
तो अभी आप जो मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, ये रिकॉर्ड है lava Probuds n11 के इस माइक से और जो कॉल है वो रिसीवर एंड पे रिकॉर्ड किया है। तो आप समझ सकते हैं एक्चुअली कि माइक का क्वालिटी आपको यहाँ पर कैसा देखने को मिल जाता है। एंड काफी सारा नॉइस होता है जब भी इस तरह का पास से गाड़ी वगैरह देखने को आता है, कैंसिल कर पाता है। I hope कि अच्छे से आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा।
सो, यहाँ पर मैंने दिखाने की कोशिश किया कि रोड साइड में एक्चुअली कितना ज़्यादा नॉइस होता है एंड ये जो neckband है वो कितना ज़्यादा नॉइस को कैंसिल कर पाता है। एंड मैं डेफिनेटली कह सकता हूँ कि भाई जो Call Quality वो आपको बहुत अच्छा यहाँ पर मिल जाता है। मैंने काफ़ी सारे कॉल अटेंड किया इस neckband के साथ, इस लास्ट दो तीन दिन में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लगा। डेफिनेटली जो Call Quality वो आपको बहुत अच्छा मिल जाता है, नॉइस को बहुत अच्छे से कैंसिल कर देता है। आपने देखा कि आउटसाइड में इतना नॉइस हो रहा था एंड उसको भाई जब मैं इसके साथ बात कर रहा था तो एकदम भी उस तरह का आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा था। सो डेफिनेटली अगर आप कॉलिंग के लिए परचेस करना चाहते हैं, आपका मेन प्रायोरिटी सिर्फ कॉलिंग है, आप लंबे समय तक फोन में बात करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप इस neckband के साथ जा सकते हैं। Call Quality आपको काफी अमेजिंग यहाँ पर मिल जाता है। अगर बात करूँ इसके Battery Backup के बारे में तो इसके अंदर 280 एमएच के एक बैटरी को यूज किया गया एंड कंपनी के हिसाब से आप इसको 42 आवर्स यूज कर सकते हैं 60% वॉल्यूम में। एंड मैं एक्चुअली कितना Battery Backup मिलता है वो मैं आपको बता नहीं पाऊंगा because मैंने उस तरह से टेस्ट नहीं किया है। लास्ट दो तीन दिन में मैंने अराउंड दस घंटे के आसपास इसके साथ म्यूजिक सुना है, क्योंकि एक रात में मैंने प्ले करके छोड़ दिया था एंड 30% बैटरी ड्रॉप यहाँ पर मैंने नोटिस किया। तो डेफिनेटली मेरे हिसाब से अगर 30-35 आवर्स मिल जाता है तो वो काफी अच्छा एक Battery Backup मैं कह सकता हूँ।
एंड साथ ही अगर आप इसको 10 मिनट चार्ज करेंगे तो आप 13 घंटा तक यूज कर सकते हैं। तो ये भी एक काफी जबरदस्त बात है कि भाई एक दिन आप 10 मिनट चार्ज कर लिए, उसके बाद 2-3 दिन आपको फिर से चार्ज करने का ही जरूरत नहीं पड़ेगा। सो डेफिनेटली Battery Backup भी आपको यहाँ पर बहुत ही तगड़ा देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ Connectivity के बारे में तो इसका सबसे हाईलाइटेड फीचर्स है मेरे हिसाब से कि यहाँ पर आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है। Because ये जो डुअल पेयरिंग है ना वो बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है अगर आप दो मोबाइल एक साथ में यूज करते हैं। सपोज आप एक मोबाइल पे गाना सुन रहे हो और उस वक्त दूसरे मोबाइल पे कोई इनकमिंग कॉल आता है तो उसको भी आप बहुत ईजिली रिसीव कर सकते हैं। आपको अलग से स्विच करने का या फिर एक में ब्लूटूथ को ऑफ करके दूसरे में कनेक्ट करना, ये सब का जरूरत नहीं पड़ता है। सो स्पेशली अगर आप दो मोबाइल यूज करते हैं तो भाई काफी ज़्यादा हेल्पफुल फीचर्स ये आपके लिए हो सकता है। एंड साथ ही इसमें आपको ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट मिल जाता है। एंड Connectivity मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा। अगर मैं रूम में फोन को छोड़ के मैं बाहर जा रहा, बीच में एक दो ऑब्स्टेकल्स है, फिर भी ये बहुत अच्छे से कनेक्टेड रह रहा था। एंड इस neckband में आपको मैग्नेटिक ऑन ऑफ का सपोर्ट तो नहीं मिलता है। यहाँ पर जो मिडिल का बटन है इसको आपको लॉन्ग प्रेस करना पड़ता है इसको स्विच ऑन करने के लिए। एंड जो Connectivity टाइम है वो मुझे काफी कम लगा। जैसे आप इसको लॉन्ग प्रेस करके होल्ड करते हैं तो भाई 2-3 सेकंड के अंदर आपके मोबाइल के साथ ये कनेक्ट हो जाता है। सो हाँ, मैग्नेटिक ऑन ऑफ का सपोर्ट नहीं मिलने के बावजूद जो Connectivity टाइम है वो मुझे यहाँ पर काफी फास्ट लगा है। चलो सही बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसके Sound Quality के बारे में। एंड अगर बात करूँ Sound Quality के बारे में तो इसमें आपको 12 एमएम के एक डायनामिक ड्राइवर का यूज किया गया है। बोट 255 नियो में भी 12 एमएम के ड्राइवर का ही यूज किया गया था। बट जो भी हो, चलिए सबसे पहले थोड़ा सा लाउडनेस टेस्ट करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह का लाउड साउंड ये प्रोड्यूस करता है। यहाँ से भी क्लियरली सुनाई दे रहा है। सो डेफिनेटली जो Sound Quality वो आपको यहाँ पर काफी लाउड मिल जाता है। एंड अगर आप आउटडोर में जाके यूज करते हैं तो डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड अगर बात करूँ Sound Quality के बारे में तो Sound Quality आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है। हाँ, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी साउंड मैं यहाँ पर नहीं कहूंगा, बट हाँ प्राइस के हिसाब से आपको काफी अच्छा मिल जाता है। जो मीड्स है या फिर जो वोकल्स है वो आपको यहाँ पर काफी क्लियर सुनने को मिल जाएगा। जो ट्रबल का पार्ट है वो मुझे हल्का सा कम लगा, बट हाँ अगर आप बेस टाइप का सॉन्ग सुनना पसंद करते हैं तो इसका Sound Quality आपको काफी अच्छा लगने वाला है। एंड अगर मैं एक्चुअली कहूँ तो भाई ये जो बोट 255 नियो है ना, इसके जैसा ही Sound Quality मिल जाता है। मैंने दोनों को साइड बाय साइड करके सुना, कोई भी डिफरेंट Sound Quality नहीं लगा। सो हाँ, प्राइसिंग के हिसाब से Sound Quality आपको ठीक ठाक मिल जाता है। एंड साथ ही यहाँ पर जो मैग्नेटिक प्ले पॉज का सिस्टम दिया गया वो काफी फायदेमंद होता है जब भी आप इसको यूज करते हैं। सो Sound Quality मेरे हिसाब से अबव एवरेज आपको मिल जाता है। एंड दोस्तों अगर आप इसको यूज करके गेम खेलना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको 60 millisecond low latency Gaming mode का सपोर्ट भी मिल जाता है। एंड यहाँ पर जो बीच में मल्टी फंक्शन बटन है उसको अगर आप दो बार प्रेस करेंगे तो यहाँ पर जो गेम मोड है वो ऑन हो जाता है। सो यहाँ पर मैं डेफिनेटली कहना चाहूंगा अगर आप नॉर्मल मोड से गेम मोड में स्विच करते हैं तो लैटेंसी कम होता है, बट हाँ अगर आप लंबे समय तक गेम खेलते हैं तो आपको हल्का सा लैटेंसी फील होता है।
तो हाँ, अगर आप एक प्रो गेमर है तो उसके लिए मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, बट अगर आप कैजुअल गेमिंग करना चाहते हैं तो आराम से आप इसके साथ खेल सकते हैं। सो दोस्तों फाइनली बात करूँ lava probuds n11 आपको परचेस करना चाहिए या फिर नहीं, तो देखिए इसका जो Sound Quality वो आपको यहाँ पर ठीक ठाक मिल जाता है, मैं कंप्लेन नहीं करूंगा। बट Call Quality मुझे यहाँ पर काफी अच्छा लगा, Battery Backup भी आपको काफी अच्छा मिल जाता है, Connectivity में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा एंड साथ ही इसमें आपको डुअल पेयरिंग का सपोर्ट मिल जाता है जो कि बहुत सारे लोगों का एक नीड रहता है। सो स्पेसिफिकली मैं यहाँ पर कहना चाहूंगा अगर आप एक साथ में दो मोबाइल यूज करते हैं, duel pairing supported neckband चाहते हैं आप परचेस करना, साथ ही जहां पर Battery Backup भी अच्छा मिले एंड अगर आप मोस्टली कॉलिंग भी करना चाहते हैं तो आप इस neckband के साथ बिल्कुल जा सकते हैं। बट हाँ, अगर आपका मेन प्रायोरिटी म्यूजिक या फिर Gaming है तो इसको मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। मार्केट में और भी कुछ neckband है जो कि आपको उस मामले में बेटर परफॉर्मेंस दे सकता है। सो अभी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपका मेन प्रायोरिटी क्या है एंड आप किस लिए एक neckband परचेस करना चाहते हैं। एंड अगर आप इसको परचेस करना चाहते हैं तो बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल बस आज के लिए इतना ही था। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगा तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।